चोरी के मामले में फरार हर्षित बघेल सिवनी से हुआ गिरफ्तार। मध्य प्रदेश के सिवनी जिले के केवलारी विधानसभा क्षेत्र के वर्तमान विधायक ठाकुर रजनीश सिंह का कट्टर समर्थक और विधायक को अपना बड़ा भाई कहने वाला युवक कांग्रेस का नेता हर्षित बघेल अपनी अयाशियों, सट्टा, जुआ, शराब को पूरा करने के लिए एक चोर गिरोह के साथ मिलकर कान्हीवाड़ा सहित आसपास के क्षेत्र में दिन दहाड़े चोरियां करने कराने में व्यस्त है। आपको बता दें कि बीते 21 फरवरी को दोपहर बाद कान्हीवाड़ा थाना क्षेत्र के ग्राम पिपरिया निवासी वनकर्मी गुलाब ठाकुर की धर्मपत्नी अपने घर में ताला लगाकर समीपस्थ मनियार बाबा धाम में चल रहे ज्ञान यज्ञ में प्रवचन सुनने गई थी। तब सूनेपन का फायदा उठाकर वहां पहले से रैंकी कर रहे हर्षित बघेल व उसके साथी ने घर दरवाजा एवं अलमारी का ताला तोड़कर चोरी कर रहे थे। इसी दौरान किसी काम से गुलाब ठाकुर के रिश्तेदार का आना हो गया, जिसकी आवाज सुनकर दोनों फरार हो गए, जिसमें से हर्षित बघेल फरार होने में कामयाब तो हो गया, लेकिन गेहूं के खेत में लेटकर छुपा उसका साथी ग्रामवासियों के हाथ लग गया, जिसे ग्रामवासियों ने पुलिस थाना में सूचना देकर उसे पुलिस के सुपुर्द कर दिया था। कान्हीवाड़ा पुलिस द्वारा गिरफ्तार किए गए युवक से हर्षित बघेल का पता पूछने के साथ में कई और चोरियों करने की बात भी कबूल की है। वहीं फरारा आरोपी हर्षित बघेल की सरगर्मी से तलाश की जा रही थी। गुरुवार को कान्हीवाड़ा पुलिस ने फरार हर्षित बघेल को सिवनी से गिरफ्तार करने में सफलता हासिल की है। थाना प्रभारी मोहनीश बेस ने बताया कि पहले ही हर्षित के खिलाफ धारा चार सौ चौवन व चार सौ ग्यारह का मामला दर्ज है। अब पुलिस हर्षित से पूछताछ कर रही है।